वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना से आ रही है। आपको बताते चले कि पटना जंक्शन के पास स्थित पावर हाउस के एक कमरे में होली से पहले रेल अधिकारी व अन्य कर्मी शराब की पार्टी कर रहे थे। जाम से जाम टकराया जा रहा था। होली का रंग गुलाल भी लगाया जा रहा था। सभी मौज मस्ती में थे। इसी बीच उत्पाद विभाग की टीम ने शनिवार को करीब साढ़े तीन बजे पावर हाउस में छापेमारी कर दी। उत्पाद विभाग की टीम ने परिसर को बाहर से चारों ओर से घेर लिया था। इस दौरान उत्पाद की टीम ने रेलवे के पांच वरीय प्रशाखा पदाधिकारी, दो हेल्पर और एक मिस्त्री समेत दस को पकड़ लिया है। जिनके अधिकारियों के शराब पीने की पुष्टि हुई है, उनमें संजय कुमार सिंह, अविनाश अधिकारी, चंदन कुमार, प्रवीण कुमार टोपो समेत पांच वरीय प्रशाखा पदाधिकारियों के अलावा दो हेल्पर रितेश कुमार व राकेश कुमार और फिटर वीरेंद्र कुमार हैं। ये सभी पटना जंक्शन पर ही तैनात हैं। बड़ा सवाल ये है कि जीआरपीएफ को क्यों नहीं लगा भनक? पावर जीआरपी के बगल में ही शराब की पावर हाउस के मेन गेट को बंद करके अंदर में शराब की पार्टी चल रही थी। सबसे बड़ा सवाल ये कि जीआरपी को इसकी जानकारी क्यों नहीं मिली? पास में ही क्या हो रहा था? जब उत्पाद विभाग की टीम गई और जीआरपी को सूचना दी, तभी उन्हें पता चला है।
एक तरफ पूरे धूमधाम से देश में होली का त्यौहार मनाया जा रहा है तो दूसरी तरफ बिहार में शराबबंदी कानून लागू है। साल 2016 से बिहार में शराबबंदी है, लेकिन उसके बावजूद आए दिन बिहार से शराब के मामले सामने आते रहते हैं। जैसा कि होली है, जिसको लेकर सुरक्षा के इंतजाम पुख्ते किए गए हैं। चप्पे चप्पे पर पुलिस नजर आ रही है, जो लोगों की शराब की देखरेख कर रही है और जांच पड़ताल कर रही है। लेकिन इन सब के बीच राजधानी पटना से बड़ी खबर निकलकर सामने आई है, जहां पर पटना जंक्शन के पास स्थित पावर हाउस के एक कमरे में होली से पहले रेल अधिकारी और अन्य शरा-, कर्मी शराब की पार्टी करते नजर आए हैं। जाम से जाम टकरा रहे थे, होली का रंग गुलाल लगाया जा रहा था और सभी मौज मस्ती में डूबे थे। लेकिन इन सब के बीच पटना पुलिस की टीम ने शनिवार को करीब तीन बजे छापेमारी की, रेड की और रेड के बाद नज़ारा पुलिस देखते ही रह गई, क्योंकि हर तरफ शराब ही शराब उस कमरे में नज़र आ रहा था। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे होंगे कि पटना पुलिस उन सभी को ब्रेथ एनालाइजर के जरिए चेक कर रही है कि किसने शराब पी रखी है। इन सब के बीच इस दौरान उत्पाद की टीम ने रेलवे के पांच वरीय प्रशाखा पदाधिकारी, दो हेल्पर और एक मिस्त्री समेत दस लोगों को पकड़ा है। जिन अधिकारियों, जो जो अधिकारी शराब पीते नजर आए हैं उन पर कार्रवाई की जाएगी और ये सभी सरकारी कर्मी हैं। बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन इन सब के बीच ये मामले निकलकर सामने आते रहते हैं। जैसा कि ताज़ा मामला पटना जंक्शन कैंपस से निकल कर आया है, जहां पर शराब पार्टी चल रही थी, रेलवे के अधिकारी और सरकारी कर्मी शामिल थे, लेकिन पटना पुलिस ने रेड की और सभी की गिरफ्तारी कर ली गई है।
ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC 24 पर।